प्रश्न है, kahani ki paribhasha, स्वरूप और विशेषता पर प्रकाश डालें। तो आप उत्तर इस प्रकार से लिख सकते हैं। कहानी शब्द मूलतः कथा शब्द से व्युत्पन्न है। प्रकृति में ही कथा कहा नाम से अभिहित है। भविष्यत कहा से ऐसे अनेक ग्रंथ जिनके प्रमाण है, यही कहानी प्रत्यय से जुड़कर कहानी बनी है। कहा में नी प्रत्यय जुड़ गई है तो कहानी बन गई है। कहानी अपने मूल रूप में कहने और सुनने की मनोरंजन विधा रही। कहने वाला एक और सुनने वाला अनेक। लोक कथा में इसी प्रकार कहानी की संज्ञा दी गई है। संस्कृत में कथा साहित्य के अनेक रूप और पर्याय रहे हैं। आख्यान, उपख्यान, आख्यायिका, कथा, गफ, जिनके विभिन्न नाम रहे हैं। लेकिन पाश्चात्य साहित्य में संपर्क होने के बाद कथा साहित्य का प्रयोग हिंदी में जमकर हुआ। यह कथा अंग्रेजी शब्द के फंक्शनल में का पर्याय हो गया। कथा साहित्य में उपन्यास और कहानी दोनों को सम्मिलित करके देखा गया। अंग्रेजी के शॉर्ट स्टोरी की जगह कहानी शब्द का प्रयोग भी प्रचलित हो गया। लेकिन बांग्ला साहित्य में इसके गप शब्द ही स्वीकार किया गया, यानी कि कथा कहानी को बांग्ला साहित्य में गप ही स्वीकार किया गया। वैसे भारतेंदु पत्रिकाओं में गप का आख्यान, चुटकुला आदि शब्द में कहानियों का रूपांकित के आधार पर ही प्रस्तुत मिलता है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने कहानी शब्द की जगह आख्यायिका शब्द का प्रयोग किया। इस प्रकार गप आख्यायिका शब्द का प्रयोग किया है। इस प्रकार गप आख्यायिका शब्द कहानी के पर्यायवाची शब्द है, जो कि गप, आख्यायिका कहानी के सब पर्यायवाची शब्द है। कथा, गप, आख्यायिका, आख्यान। कहानी में आख्यायिका अथवा कहानी का आविर्भाव और विकास वस्तुतः अंग्रेजी साहित्य से संपर्क का परिणाम है, यानी कहानी साहित्य, कहानी का विकास अंग्रेजी साहित्य का ही परिमाण है। इसका परिणाम है अंग्रेजी साहित्य से ही हिंदी साहित्य का कहानी का विकास हुआ है। लेकिन इस कहानी साहित्य की आधुनिकतक विकास यात्रा के दौरान यह भी देखने को मिलता है कि हिंदी कहानीकारों में संस्कृत पंचतंत्र, जो विष्णु शर्मा जिसके लेखक है, भारत की लोक कथाओं की अभिव्यक्ति शैली को भी स्वीकार किया है। डॉक्टर भगीरथ ने सत्य ही कहा है कि हमारी कहानी ने युग और अवसर के अनुकूल महाकाव्य, खंडकाव्य तथा आख्यायिका, उपन्यास, गप, नाटक आदि के रूप ग्रहण किया है। कहानी के अवयवों में इन सभी तत्व जो मिलते हैं, ये सभी साहित्य रूपों में भी कहानी किसी न किसी रूप में विराजमान है। वस्तुतः कहानी के स्वरूप में जितनी विविधता आई उतनी और किसी साहित्यिक रचना के स्वरूप में नहीं। वस्तुतः कहानी को परिभाषा के घेरे में बांधना कठिन है, फिर भी कहानी के स्वरूप निर्धारित के लिए पाश्चात्य और हिंदी समीक्षकों के द्वारा उपस्थित किए गए दृष्टिकोणों से कहानी का स्वरूप निर्धारण किया जा सकता है। इसे पाश्चात्य आलोचक में H G Wells, Adler, Allan Poe, Sir Hugh Walpole, Edson, Ellery, Sir Albert ने अपनी अपनी परिभाषा इस प्रकार दी है। जैसे एच जी वेल ने a short story is a fictional that can be read in an hour, ये एच जी वेल की परिभाषा है। और दूसरा में है एडलर एलन पो का कहना है कि a short story is a narrative in wrote to be read in single sitting, writing to make a impress on the read, executing all that don't not for what that impressions complete and final it itself. और सर हक बाल्सपोलन ने अपनी परिभाषा इस प्रकार दी है, a short poetry should be a story recorded of thing, feel the incurrent accident, surfeit movement, unexpected development, reading through suspense to a climax and satisfying documentary. चौथा में है एडसन। एस्टन ने कहानी की परिभाषा इस प्रकार दी है, लघुकथा में केवल एक ही मूल भाव रहते हैं। ये एच जी वेल भी इसी प्रकार है, a short a short story is a functional that can be read in hour, मतलब कि कहानी को एक घंटा में हम लोग पढ़ सकते हैं लघु कहानी को। पचवा में है एनरी सक्रियता पर जोर देते हुए लिखते हैं, कहानी गुट दौड़ घुड़दौड़ के समान है जिसमें आरंभ और अंत का विशेष महत्व है। जिससे कहानी का शुरुआत और अंत में कहानी का जो क्या कहना चाहता है उसमें विशेष एक महत्व है। जिसे घुड़दौड़ यानी घुड़दौड़ यानी घोड़ा का दौड़ में शुरू में घोड़ा दौड़ता है और लास्ट में कौन जीतता है उसमें विशेष महत्व होता है। उसी प्रकार ही कहानी का भी विशेष महत्व है। सर एल्ब्राइट के अनुसार आधुनिक कहानी का लक्ष्य केवल वास्तविक अथवा तर्कपूर्ण कर्म के द्वारा जीवन की यथार्थ घटित घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं है, वरन जीवन की एक छोटी अंश का स्पष्ट और कालपूर्ण स्पष्ट और कलापूर्ण चित्रण करना है, जिससे पूर्व निर्धारित घटनाएँ हृदय स्पर्शी बन सके और घटना परस्पर संबंध और वातावरण की एकता को प्रकट करे।
सतवा में है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटेनिका। अंत में स्वतंत्र साहित्य विधा के रूप में कहानी का वर्णन करते हुए इससे अधिक और क्या कहा जा सकता है कि वह संक्षिप्त, अत्यधिक संगठित तथा पूर्ण कथा के रूप है। भारतीय साहित्यिक विद्वानों द्वारा प्रदत्त परिभाषा, जिससे भारत के साहित्य तो पहले वाला पाश्चात्य साहित्य था, पश्चिमी सभ्यता वाला। आप भारतीय साहित्य विद्वानों द्वारा प्रदत्त परिभाषा, प्रेमचंद। प्रेमचंद कहानी गप एक रचना है, जिसमें जीवन के किसी एक अंक या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य रहता है। उसके चरित्र, उसकी शैली, उसकी कथा विन्यास सब उसी भाव को पुष्ट करते हैं। दूसरा है प्रसाद, जयशंकर प्रसाद प्रसाद यानी सौंदर्य की एक झलक का चित्रण करना और उसके द्वारा रस की सृष्टि करना ही कहानी का उद्देश्य है। तीसरा में है रायकृष्ण दास। कहानी मनोरंजन के साथ साथ किसी न किसी सत्य को उद्घाटन करती है तथा आख्यायिका में सौंदर्य की एक झलक का रस है। श्याम सुंदर दास, आख्यायिका एक निश्चय लक्ष्य या प्रभाव को लेकर नाटक की आख्यान है। पचवा में है जैनेन्द्र कुमार। कहानी तो एक भूख है जो नियंत्रण समाधान पाने की कोशिश में रहती है। हमारे अपने सवाल ही होते हैं, शंकाएँ होती है, चिंताएँ होती है और उनका और उनका उत्तर खोजने पाने की का सतत प्रयत्न करते हैं। हमारे प्रयोग होते हैं, उदाहरण और मिसालों की खोज होती है। कहानी की उस खोज के प्रयत्न का एक उदाहरण है। छह अज्ञेय कहानी जीवन के प्रति छाया है और जीवन स्वयं एक अधूरी कहानी है। एक शिक्षा है जो उम्र पर मिलती है और समाप्त नहीं होती। इस प्रकार पाश्चात्य और भारतीय कहानी परिभाषाओं में मतया नहीं दिखता है। समय की प्रवाह के साथ साथ कहानी के स्वरूप में भिन्नता आई है और नई नई मान्यताएँ भी प्रतिष्ठित होती है। परंतु डॉक्टर गुलाब राय की परिभाषा में सर्वमान्य परिभाषा के रूप में इसीलिए माना गया है कि उन्होंने इसके द्वारा हिंदी आख्यान अध्ययन कहानियों के स्वरूप पर प्रकाश डाला है। उन्होंने कहा है कि छोटी कहानी में पूर्णता पूर्ण रचना है, जिसमें एक तत्व या प्रभाव का अग्रसर करने वाला का व्यक्ति केंद्रित घटना या घटनाओं की आवश्यकता, उद्यान, पतन और मोड़ के साथ पात्रों का प्रकाश डालने का वर्णन करता है। ये हमारा प्रश्न था कहानी की परिभाषा, यानी कहानी किसे कहते हैं, स्वरूप और उसकी विशेषता, यानी कि इसमें हम लोग देखें कि कहानी की परिभाषा।
कौन विद्वान ने क्या क्या दिए हैं उसके बारे में पूरी विस्तार से जानें। आप जानेंगे दूसरा वीडियो में कहानी की स्वरूप और विशेषता के आधार पर कहानी की समीक्षा के बारे में, जो कि आपको Ranchi university BA semester six Hindi honours में पूछ सकता है ये क्वेश्चन।